Hello friends, welcome to WIT ABOVE PAR once again today. तो देखिए, इस वीडियो के अंदर मैं जो स्टॉक लेने जा रहा हूं वो है डिफेंसिव सेक्टर से, यानी कि जब मार्केट गिरता है तो कौन सा सेक्टर है जो मार्केट को संभालने की कोशिश करता है या फिर वो ऑटोमेटिकली ग्रीन साइन में आ जाता है। तो उसमें से सबसे पहला नाम है आ, Pharma सेक्टर का। एंड Pharma सेक्टर के अंदर सन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज लिमिटेड में एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिली है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर। अगर यहाँ पर हमें कोई इंडिकेशन ऐसा दिखाई दे रहा है कि जो BREAKOUT इस स्टॉक में ला दे, then definitely यहाँ पर हम लोग बाइंग साइड में अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। और देखिए, Pharma सेक्टर के अंदर हर एक स्टॉक तो ऐसा नहीं है जिसमें ट्रेडिंग की जा सके, लेकिन कुछ एक स्टॉक है जहां पर ट्रेडर्स का इंटरेस्ट बहुत ज्यादा होता है एंड इवेंचुअली वोलेटिलिटी आपको वहां पर ज्यादा देखने को मिलती है। तो Sun Pharmaceutical one of those stock जहां पर वोलेटिलिटी ज्यादा देखने को मिलती है डेली बेसिस पर। अगर आप देखें लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर तकरीबन सवा परसेंट की तेजी से स्टॉक में रही है एंड डिलीवरी परसेंटेज भी देखें तो 52-53% के आसपास यहां पर आते हुए दिखाई दे रही है, जो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। 29 अप्रैल 2022 को 967 रुपीस के 52 वीक हाई लेवल लगाए थे इस स्टॉक ने, इसी के आसपास अब ये स्टॉक आ चुका है। तो हमें इसी को चेक करना है कि क्या ये इस बार इसको ब्रेक कर पाएगा या फिर नहीं। चलिए मैं आपको सीधे चार्ट्स के ऊपर लेके चलता हूं। डेली चार्ट्स के ऊपर हम लोग यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे सिचुएशंस क्या नजर आ रही है। देखिए, ये स्टॉक इस रेंज के अंदर यहाँ पर कंसोलिडेट होता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। अपसाइड के अंदर ये एक रेजिस्टेंस लाइन है एंड डाउन साइड के अंदर ये एक सपोर्ट लाइन है, ये वाली, ठीक है ना। इन दो लाइंस को मैंने यहाँ पर मार्क किया है। अब स्टॉक प्राइस यहाँ पर ऊपर की तरफ जा रहा था तो आप देखिए किस तरीके का रिजेक्शन मिला है यहाँ पर, इवेंचुअली नीचे आ गया, यानी कि सेलर्स हावी हुए, इसको नीचे लिया है तो बायर्स ने केवल यहीं तक उनकी चलने दी, ठीक है। यहाँ पर आकर फिर एक अच्छा खासा बाउंस मिला स्टॉक को, यानी कि बायर्स हावी हुए और वापस से उसी रेंज पर पहुंचा दिया है। अब अगर ये रेजिस्टेंस वाला एरिया निकाल लेता है ये स्टॉक, तो हम लोग ये मानेंगे कि डेफिनेटली स्टॉक के अंदर फिर इन लेवल तक के TARGET देखने को मिल सकते हैं। और ये जो लेवल है ये भी देखिए प्रीवियसली इस कैंडल के रेजिस्टेंस लेवल है, इसको मैंने इसलिए मार्क किया है। तो आपको साढ़े नौ सौ रुपए तक के TARGET देखने को मिल सकते हैं। नाइन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज का करंट मार्केट प्राइस है, तो एक अच्छा खासा आप मूव देखने को मिलेगा। अब ऐसी कौन सी सिचुएशन है जिसके अकॉर्डिंग हम लोग ये कह सकते हैं कि ये स्टॉक इन रेजिस्टेंस लेवल को क्रॉस कर सकता है? तो आप देखिए यहाँ पर जो कैंडल का बिल्डअप है वो एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल है। यहाँ पर ओपनिंग होती है प्राइस की, यहाँ पर क्लोजिंग होती है और इसके बहुत नजदीक हाई लेवल लगाता है इनके इस लेवल के आसपास, जो मैं मार्क कर देता हूं, एंड द लेवल्स आर 927, नौ सौ सत्ताईस रुपए के हाई लेवल्स तक स्टॉक जाता है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर एंड क्लोजिंग 921 पर होती है। तो बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है हाई लेवल्स में एंड क्लोजिंग लेवल्स में, ठीक है। तो बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि इन लेवल से आगे स्टॉक कंटिन्यू करने की कोशिश करे और इस प्रेशर वाले एरिया को, इस सप्लाई वाले एरिया को इस बार अच्छे खासे वॉल्यूम्स के साथ निकाल दे। प्रीवियस दो दिन के वॉल्यूम्स देखिए प्रोग्रेसिव हैं, ठीक है ना? यहाँ पर वॉल्यूम्स बड़े हैं, it means अगर अगली कैंडल पर एक ग्रीन वॉल्यूम्स छोटे बार भी बनता है तो भी यहाँ पर आपको बाइंग ही देखने को मिलेगी, कोई सेलिंग यहाँ पर ना देखने को मिले। इस टाइप का मोमेंटम यहाँ पर क्रिएटेड है। बस ये चीज चेक करनी है क्योंकि ऑलरेडी इस स्टॉक ने इन लेवल से, ये वाले लेवल भी हम लोग देखिए मार्क कर लेते हैं, ये हमारे पास लेवल आ रहे हैं 865 के, आठ सौ पैंसठ रुपए के लेवल से एंड इन लेवल्स तक 927 रुपीस के लेवल तक एक अच्छा खासा अपमूव दिखा दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आना लाजमी है। अब यहाँ पर फर्दर इन लेवल्स पर पोजीशन नहीं बनानी, हमें चेक करना है कि अगर ये क्लोजिंग इस रेड लाइन के ऊपर दे देता है, अगली कैंडल में क्लोजिंग 927 के ऊपर आ जाती है, देन 950 तक के टारगेट्स आपको देखने को मिल सकते हैं, जो डेफिनेटली इस स्टॉक के अंदर एक अच्छा खासा अपमूव आपको दिखा देंगे। ऑल टुगेदर जो सिचुएशन है वो काफी पॉजिटिव दिखाई दे रही है एज पर द वॉल्यूम्स और जो प्राइस स्ट्रक्चर है एंड कैंडल्स का बिहेवियर यहाँ पर शो हो रहा है। तो ये जो शॉर्ट टर्म में एक हायर हाई की फॉर्मेशन हुई है, माइट भी छोटा सा पुल बैक लेके यहाँ से डिसाइसिवली इस स्टॉक को क्रॉस कराते हुए दिखाई दे जाए। अब देखिए एक और इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन हम लोग ले लेते हैं फिबोनाची रिट्रेसमेंट के हिसाब से। एंड मैं क्या करता हूँ, इन सारे के सारे जो ड्रॉइंग्स यहाँ पर है इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। तो रिसेंट में हमारे पास में ये लो लेवल्स है और ये है हाई लेवल्स, ठीक है। इसके बीच में आप देखिए क्या सिचुएशन नजर आ रही है। एक और पॉजिटिव यहाँ पर जो पॉइंट है वो ये है कि स्टॉक प्राइस जब इन लेवल तक पहुंचा था, ये पूरी जर्नी थी लो लेवल से हाई लेवल्स के बीच में, देन नीचे की तरफ आते वक्त इसने इन लेवल्स पर 50% के रिट्रेसमेंट जोन पर एक सपोर्ट का काम किया, ठीक है। ये 50% का एरिया है एंड द लेवल्स आर 870। अब यहां से जब ऊपर की तरफ जा रहा है तो इसने डिसाइसिवली 23.6% की हर्डल को ब्रेक कर दिया है, यानी कि 914 रुपए के जो रेजिस्टेंस जोन थे उसको निकाल के स्टॉक ऊपर की तरफ चला गया है एंड अगला जो TARGET है वो इसका 952 का रह सकता है। तो आपके पास में प्राइस स्ट्रक्चर से, वॉल्यूम से ये दो इंडिकेशन मिल रहे थे ऑलरेडी कि स्टॉक ऊपर की तरफ जाएगा। अब ये तीसरा इंडिकेशन है फिबोनाची रिट्रेसमेंट से कि stock price definitely in levels को निकाल सकता है, क्योंकि यहां पर 914 रुपए पर एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अगले दिन की कैंडल का लो अगर 914 को ब्रेक नहीं करता तो भी हम लोग ये मान सकते हैं स्टॉक के अंदर BREAKOUT आएगा और ये स्टॉक इन लेवल तक जरूर पहुंचता हुआ दिखाई देगा। फाइन, तो ये कंडीशन भी आपको दिमाग में रखनी चाहिए। टेक्निकली इस तरीके से हम लोग फाइंड आउट करते हैं कि स्टॉक में जो BREAKOUT आने वाला है क्या वो सपोर्टिव है या फिर नहीं। तो यहाँ पर डेफिनेटली सपोर्टिव वो प्राइस एक्शन हमें देखने को मिल रहा है। तो this is all about the Sun Pharmaceutical chart जो हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर आप PHARMA सेक्टर की तरफ जाएं यानी कि डिफेंसिव स्टॉक की तरफ जाएं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट यही करूंगा कि एक तो हाई वोलेटिलिटी वाले स्टॉक्स को चूज करें, ठीक है। कोई भी स्टॉक आपको यहाँ पर ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी नहीं देगा अगर आप ऐसी रैंडमली चूज कर लेंगे। दूसरा थोड़ा सा आप ये देखें कि जैसे अपोलो हॉस्पिटल जैसा स्टॉक है वो भी बेसिकली Pharma सेक्टर से एग्जैक्टली नहीं है, लेकिन अब अगर आप देखें तो इसी सर्विस इंडस्ट्री के अंदर आता है। तो अपोलो हॉस्पिटल्स में क्या हुआ, लगातार बहुत बड़े बड़े मूव्स देखने को मिले पिछले हफ्ते and finally last trading session पर साढ़े चार पांच परसेंट की गिरावट भी रही है। तो ऐसे मूव से बचिए जिन स्टॉक्स का आरएसआई बहुत हाई लेवल्स पर है, वहां पर बाइंग मत कीजिए क्योंकि ऑलरेडी मार्केट के अंदर बहुत ज्यादा अनसर्टेनिटी है। तो सबसे पहले वो स्टॉक डैमेज करते हैं जिनके जो अपनी फेयर वैल्यू से काफी ऊपर ट्रेड हो रहे हो। तो आरएसआई एक बहुत अच्छा इंडिकेटर है जो ये बता देता है कि आपको वो स्टॉक एक फेयर वैल्यू पर मिल रहा है या फिर वो अपने ओवरबॉट जोन में, यानी कि हायर वैल्यू पर मिल रहा है। तो एक्सपेंसिव स्टॉक्स आपको नहीं खरीदने हैं, इस टाइप की आपको सिचुएशन बनानी है। अब इस पर्टिकुलर स्टॉक में अगर हम लोग देखें तो इसके आरएसआई की वैल्यू अगर आप देखिए क्या सिचुएशन है, 62, 63 के आसपास है, जो हमें क्लियरली बता रही है कि अभी कोई दिक्कत नहीं है। इसका जो ओवरबॉट जोन है वो अभी काफी ऊपर है, यानी कि स्टॉक के पास में एक अच्छा खासा हेडरूम है आरएसआई के हिसाब से। तो आप यहाँ पर एक ट्रेड ले सकते हैं। स्टॉप लॉस जरूर लगा के रखेंगे, याद रखिए जिन भी लेवल पर आप यहाँ पर पोजीशन बना रहे हैं तकरीबन 10 से 15 रुपए का एसएल आपका होना चाहिए। और बेयर मिनिमम मैं यहाँ पर वन से one is to two percent, one is to two risk to reward का यहाँ पर मैं पॉसिबिलिटी देख रहा हूं। तो यहाँ पर अगर आपको 10 से 15 रुपए का एसएल लगाना है तो आपका रिवॉर्ड जो है वो at least twenty to thirty rupees का डेफिनेटली यहाँ पर रहना चाहिए। This is all about the technical structure of Sun Pharmaceuticals Limited. I hope ये पूरा के पूरे पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे किस टाइप की सिचुएशंस यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलूंगा बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। Till then thank you, bye bye.